अब देख सकते हो कि मुझे मिल चुका है तीन टाइटेल एक साथ गाइस आजका हमार टॉपिक बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है क्योंकि आजका हमार टॉपिक है आप कैसे इसली क्लोज इंकाउंटर और बाकी के जो इंडियन फ्रैक्स के टाइटेल से ओ दो तीन एक साथ कैसे ले सकते हो और इस वीडियो को देखने के बाद आप अभी खेलने स्टर कर दोगे क्लोज इंकाउंटर को लेने के लिए और गाइस मैं इधर उदर के बात बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं पहले आपको दिखा दे कि मुझे मिल चुका है एक साथ तीन टाइटेल जो है क्लोज इंकाउंटर के बंदे को फिनिश करना होता है ऑगाइस बर्सर करें आपको टोटल लीों में आपको टोटल स्किल करना है जो और यह जो स्कॉर्ड का जो ट्D कोई कोईyes करएrika और इस्मेत को पताओंगा थोडा लास्ट में कि टुंद में पताओंगा आपको शोलो के लिए और बेए बेह सकते इसली हो पूरा जरूर देखने कि जो यह बहुत ही इजीजीएस्ट तरीका है आठका ज़्यादा धोड़ने नहीं पड़ेगा और आपका टाइम सेव होगा और आप अगर बूटकेम्प खतम कर पाऊगे तो खुद को नेट कर लो नेट करके फिर से दूबरा मैस लगाओ और उस मैस से भी स्थेम भाई करो अड़ आप मड़ गये तो भी कोई सिन ये फिर से दू प्रोलों में एक या 495 प्लोट तरी का केडी मेंटेन करके एंड गई स्कॉर्ड मेंने हजार की तो उपर के विए 6.18 केडी मेंटेन करके मतलब हर एक मैस में चेके उपर किल और गई यह पर पूरा स्टैक्स अब देख सकते हो कि डेमेज कितना है एवरेज टोटल किल कितना है मतलब 5% चिकेंडर लेकर केडी आटोमेटिक कैसे मेंटेन हुआ तो इसके लिए आपको खेलना है स्कॉर्ड में और आपके साथ एक आपका मेंट होना चाहिए जो आपको पीछे से सिर्फ बैक अप देगा ना कि वो किल लेगा आपको कह करना है अगर आपके पस ज्याद कर चुके है और लास्ट में एक बंदा बाचला है तब अब नॉख हो गये तो आपका मेट क्या करेगा तब जाके ओ लगास्ट बंद hijos कर दो यह फिर एसा हो सकते आपने सका दो बंदी को नौक क्या फिर आप लॉक हो गए BACK क्या क्या में वुसको आक नौक करता हुआ उसका रश रोक के फिर आपको रिवाइब देगा फिर ओ बंदा फिर से रिवाइब जब हो जाएगा तब आप उसको माड़ो और गैस इस बीच में आपको ध्यान यह रखना पड़ेगा कि आप जिसको नौक कर रहे उसको क्लोज में फिनिश करो और इसलिए आप मिड रेंज गेम खेल ही नहीं सकते या फिर आप यह कर सकते हो कि कंफर्म होके उसका बंदा की यह तीन चर बंदे आप दूर से एक दो नौक कर सकते हो फिर पास जाके फिनिश कर सकते हो और गैस अगर आप सोच रहा हो कि स्कॉर्ट में हार्ड है तो बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि आपको लोर टायर पे गोल्ड फाइप के ऊपर आपको खेलना है तो अगर आप लाटने अब भी खेलेंगे तो बंदा गाइस कुछ खास नहीं आते बंदा नू भी आते और आपके पीछे अगर बैक अप रहेगा तो यह बहुत ही जादा इसी हो जाता है और गैस मैंने खेला था स स्टाट होने के साथ साथ जहां पर मुझे अच्छे बंदे मिला था खराब बंदे भी मिला था इसी जन का स्टार्टिंग टाइम था और अगर आप सोच रहोगा कि अभी इस्टर प्रोंगा तो बहुत ज़्दा हार्ड होगा क्यों दो इस निकल चुका है बहुत सारे टू प्लाइडिनम तो गाइस बिल्कुल नूब्रे बंदे आएगा जिसको किल करना गाइस बहुत ज्यादा आसन होगा और गाइस एक बहुत ध्यान में कि आपको दिन में मैक्सिमम यह मिनिमम 200 किल करना ही है कुछ भी करके तो आप अपने लिए एक अच्छता पोजिशन गाइस में चाता हो आप यह जरूर्ट ट्राइ करो क्यों गईस कॉन्कोर से अच्छा तो आप यह कर सकते हो कॉन्कोर स ज्यादा इजी है और ऊपर से यह जो टाइटल है इसका रिस्पेक्ट भी बहुत ज्यादा है अगर टिपस काम ना है तो कमेंट बक्समें आके गाली ब बाता हूँ तो इस चेक जरूर करना और सपोर्ट करना प्लीज बहुत मेनाथ कर रहा हूँ तो इस मिलते हैं अगले वीडियो पर तब तक भाई भाई कि अगर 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 अगर